नमस्कार, आप सुन रहे हैं radio Madhuban 90.4 FM और आप देख रहे हैं radio Madhuban 90.4 FM. कार्यक्रम है जीवन रोशनी और आज जीवन रोशनी कार्यक्रम के अंतर्गत रूपेश जी हमारे साथ फिर से जुड़ गए हैं, लेकिन पहली बार आप उन्हें देख पा रहे होंगे। यूँ तो आपने radio पर उन्हें कई बार सुना है। तो आज एक अम, ऐसी लोक उक्ति के बारे में हम बात करेंगे जो मुझे लगता है कि बहुत पुराना है, लेकिन अभी भी क्या इसके मायने हैं और अगर ये पुराना है तो फिर पुराने ज़माने में रिश्ते कैसे हुआ करते थे, उसके बारे में आज हमें बताएँगे रुपेश जी। रुपेश जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
जी, जी। बहुत-बहुत शुक्रिया। नमस्कार। और हमारे सभी दर्शकों को भी मैं बहुत-बहुत नमस्कार करता हूँ और साथ ही बधाई भी देता हूँ कि अब वो केवल श्रोता नहीं रहे हैं, लेकिन अब वो दर्शक बन गए हैं।
नमस्ते।
और <chuckles> इसके लिए शुभा जी आपको और पूरे radio Madhuban की टीम को बहुत-बहुत बधाई देना चाहूँगा कि आपने हमारे सभी श्रोताओं को अब दर्शक बना दिया है। वो भी खुश होते होंगे, पहले तो वो भी आपकी आवाज़ सुनते होंगे, शुभा जी कैसी होंगी या मोना जी कैसी होंगी या अ, श्रीनिधि जी कैसे होंगे, हाँ, तो हमारे सभी एंकर्स को तो वो जानते हैं, लेकिन अब बाय फेस सबसे उनको मुलाकात होती होगी। बहुत-बहुत बधाई इसके लिए।
जी, तो दोस्तों रुपेश जी भी एक वीडियो जॉकी हैं, एक एंकर है, बहुत सारे प्रोग्राम्स करते हैं, लेकिन साथ ही साथ बहुत ही नॉलेजियस हैं और मोटिवेशनल स्पीकर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। तो बहुत सारे यूथ को वो इंस्पायर करते हैं। तो ख़ास आज हमारे आबू के युवा के लिए वो आए हैं और आ-, आप सभी को प्रेरणा देने के लिए। तो आज जो विषय है, अ, हमारे बीच वो यूँ तो ऐसा है कि आप बताएंगे रुपेश जी क्या विषय है?
<laughs> विषय आपने बहुत ही प्यारा-सा लिया है, लोकोक्ति ही है, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपैया और ये हम सुनते आ रहे हैं।
जी।
लेकिन जैसे आपने अ, कहा शुभा जी शुरुआत की थी, मुझे लगता है ये पिछले कुछ दशकों की बात है। अ, ज़्यादा यदि पीछे जाएँ तो धन धनाधन धन वाली स्थिति नहीं थी, लेकिन लोग मूल्यों को, परिवार को, संबंधों को, इन सबको महत्व दिया करते थे।
हुँ। जी।
समय के साथ-साथ आध्यात्मिकता थोड़ी कम हुई, भौतिकता का ज़्यादा विकास हुआ। भौतिकवादी जैसे हम होते चले गए तो धन का मूल्य ज़्यादा बढ़ गया, मूल्यों का मूल्य थोड़ा कम हो गया, लेकिन सत्य तो सत्य ही है। मूल्य और परिवार अपने स्थान पर बहुत महत्व रखते हैं। इसीलिए आज जो भी प्रश्न आपके होंगे, हमारे दर्शकों के होंगे, हम गहराई से इस पर चर्चा करेंगे कि सचमुच ये जो एक लोकोक्ति है कि सबसे बड़ा आज हम रुपैया को ले रहे हैं, वो कहाँ तक सही है और इसका जो एंड रिज़ल्ट होता है, वो क्या होता है, होना क्या चाहिए, उसी पर आज की सारी चर्चा केंद्रित है।
जी। अ, कहा जाता है कि जैसे पुराने ज़माने की बात अगर हम कहें और ज़्यादा पुराना तो नहीं है, लेकिन 70 साल पुराना या 30 साल पुराना भी देख लें, तो लोग ज़्यादा महत्व देते थे कि जिस घर पे हम अपनी लड़की देंगे या जिस घर पे अगर हम ऐसे शादी वाले संबंध निभाते हैं, तो वहाँ के घर के लोगों के अंदर संस्कार ज़रूर होना चाहिए। लेकिन आज देखा जाता है कि आपके पास कितने पैसे हैं, तो इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
जी, जी। आप बिल्कुल सही कह रही हैं, इसीलिए मैंने शुरुआत में ये बात कही कि ज़्यादा पुरानी बात नहीं है ये जो लोकोक्ति की हम चर्चा कर रहे हैं, वास्तव में पिछले कुछ दशक की ही बात है, जबकि इसका ज़्यादा भाव बढ़ गया है। पहले सचमुच यही देखा जाता था, ये पूछा जाता था कि लड़की गुणवती है या नहीं है, या लड़का गुणवान है, चरित्रवान है या नहीं है। लेकिन अब ये बात हो गई है कि भई कितना कमाता है। तो ये जो एक बचपन से लेकर के हमारी एक थोड़ी-सी जो माइंडसेट है, वो जो चेंज हुआ है। बचपन में भी बच्चों को ये चीज़ दी जाती है कि तू बहुत बड़ा आदमी बन, बहुत पैसे कमा, बड़ा बंगला हो, बड़ा गाड़ी हो। स्कूल में भी गया तो यही वाली कि पढ़ोगे, लिखोगे तो बनोगे नवाब, मतलब खूब पैसे कमाओ तब तुम्हारा मूल्य होगा, ये वाली बात। मित्रों के बीच भी यही वाली चर्चा रहती है कि पैसे होंगे तो मौज करेंगे, मस्ती करेंगे। और भी जब जो आपने शादी की बात कही, वो वाली भी बात की जब देखने भी आते हैं लोग तो भाई ये नहीं पूछते कि लड़का कितना गुणवान या चरित्रवान है, ये वाली बात नहीं रही है, लेकिन कितनी सैलरी है उसकी, कितना कमाता है। और आगे बढ़ते हैं तो भी यही चर्चा होती है कि तेरी सैलरी कितनी है, इसकी सैलरी कितनी है, या टर्नओवर कितना है यदि वो व्यापार करता है तो। तो सचमुच एक जो हमारा माइंडसेट है, वो थोड़ा-सा चेंज हुआ है पिछले कुछ समय से। तो यदि इस माइंडसेट के साथ हम चलेंगे तब तो पैसे की ही वैल्यू हमारे जीवन में हमें देखने में मिलेगी और यही हमारे अंदर भरा होगा, हमारे सबकॉन्शियस में भरा होगा। इसलिए हमें लगेगा कि येन केन प्रकारेण हमें तो धन ही कमाना है और ये है तभी जीवन है, ये है तभी जीवन का सुख है, ये है तभी जीवन की सार्थकता है। लेकिन जैसे मैंने कहा बचपन से लेकर के बात कही, यदि बचपन से लेकर के हम थोड़े से इस माइंडसेट को चेंज करें, माता-पिता भी मूल्यों का बीजारोपण बच्चों में करें। पैसे आवश्यक हैं, लेकिन उससे ज़्यादा मूल्य आवश्यक हैं। यदि स्कूल में भी हम नैतिक शिक्षा को थोड़ा-सा शामिल करें और साथ ही जब बड़े हों तो भी ये थोड़ी-सी चर्चाएँ, जैसे आज की चर्चा कुछ और हो गई है, इन मूल्यों की चर्चाओं को लाएँ और साथ ही जीवन में समावेश करने की बात कहें, तो परिस्थितियाँ चेंज हो सकती हैं। और बात ये आती है, कई बार हम ये सोचते हैं कि समय के साथ व्यक्ति को चलना पड़ता है, ये पहले के ज़माने की बात है। अब का ज़माना बदल गया है, अब ये होगा तभी जीवन चलेगा, ऐसा कतई नहीं है। मूल्य हमेशा शाश्वत हैं, अविनाशी हैं, उनका अपना महत्व पहले भी रहा है, आज भी है, कल भी रहेगा। इसीलिए हम इन चीज़ों को अब अपने भी जीवन में और साथ ही समाज में, अपने परिवार में लाने का दायित्व हर एक खुद उठाए तो परिस्थितियाँ बदलती चली जाएँगी।
जी, और जैसे आपने भी कहा और अ, बड़े-बुज़ुर्ग भी कहते थे कि जो पैसे हैं, जो धन है, वो जैसे हाथों के मैल समान है और हमारे चरित्र मुख्य हैं।
हुँ।
तो सच्चरित्र को कैसे अपनाएँ हम अ, आज के ज़माने में इंटरनेट का ज़माना है तो बहुत सारी चीज़ें हैं अ, जो हम डेविएट होने की संभावना है, तो कैसे हम अपने चरित्र को अम, अ, सच्चरित्र बनाए रखें?
जी, जी। जैसे मैंने अभी इससे पहले बात कही, बात मैं वहीं पे फिर से लेके आऊँगा।
जी।
बचपन से इसकी बहुत महत्ता रहती है कि आपकी अपब्रिंगिंग कैसी हो रही है, राइट? आपने देखा होगा कि हमारे पेरेंट्स जैसे थे, जो बातें उन्होंने हमें बचपन में सिखाई थीं, बताई थीं, बेटा झूठ नहीं बोलना चाहिए, ये ठीक नहीं है।
हुँ।
बेटा किसी से माँगना नहीं चाहिए, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना चाहिए, ये अच्छी बात नहीं है। किसी का डिसरिगार्ड नहीं करना चाहिए, अपने बड़ों का हमेशा सम्मान करना चाहिए। तो ये सारी बातें जो बचपन में फ़ीड कर दी हमारे पेरेंट्स ने, हमारे ग्रैंड-पेरेंट्स ने, वो चीज़ें जैसे हमारे बिल्कुल संस्कार में समा जाती हैं। ठीक वही बात जब हम स्कूल में आते हैं और हम अपने टीचर्स को देते हैं देखते हैं, टीचर्स हमें जो पढ़ाते हैं, वहाँ वाली जो बात है, वो भी हमारे जीवन में जब बिल्कुल घर कर जाती है, तो ये चीज़ें बहुत आसान-सी हो जाती है। तो मुझे लगता है यहाँ से एक शुरुआत होनी चाहिए। अच्छा चलिए यहाँ नहीं भी हो पाया है, तो अब जब हम थोड़े-से समझदार हो गए हैं, बड़े हो गए हैं, तो एक बार जैसे मैंने पहले भी कही, हम खुद ही इनिशिएटिव लें। हमारा आज का जो युवा वर्ग है, आप देखेंगे कि एक परिवर्तन के लिए हमेशा तैयार रहता है कि हम बी- बीड़ा उठाते हैं, हम किसी कार्य की शुरुआत करते हैं। तो इसकी बीड़ा यदि अब हम बड़े हो गए, हमारी समझ में ये बात आ गई, हम किसी भी ऐज ग्रुप के हैं, हमारे सभी दर्शक, श्रोता अलग-अलग ऐज ग्रुप के हैं, लेकिन जिस भी ऐज ग्रुप में हैं, हम जहाँ भी हैं, जिस परिवेश में हैं, वहीं हम इस बीड़े को उठा करके यदि हम आगे बढ़ें कि हमें अच्छाई की ओर बढ़ना है, सच्चाई की ओर बढ़ना है। यद्यपि चारों ओर हम देखते हैं नकारात्मक चीज़ें भी हैं, मोबाइल आप उठाते हैं, आप लोगों के बीच जाते हैं, समाज में जाते हैं, नकारात्मक वातावरण आपको मिलेगा क्योंकि हम कलयुग में हैं। उठाना क्या है मुझे, ये मेरे ऊपर निर्भर करता है। आपकी थाली में यदि कोई भी चीज़ परोस दी जाती है, आप वही चीज़ खाते हैं जो चीज़ आप खाना चाहते हैं। ऐसा तो नहीं कहते ना कि थाली में परोस दी गई है तो मुझे खाना ही है। यदि वो आपको सूट नहीं करता, यदि आप वो चीज़ें नहीं खाते हैं, तो आप वो नहीं खाते हैं, राइट? तो ये मेरे ऊपर है। अब हम सबको एक सुंदर समझ खुद के अंदर विकसित करनी है। समाज को दोष देना, लोगों को दोष देना, परिस्थितियों को दोष देना या अब चीज़ें ही ऐसी हो गई हैं उस चीज़ को दोष देना और अपने आप को छुड़ा लेना, ये ठीक नहीं है। मुझे लगता है यदि एक परिवर्तन लाना है, हमें अच्छाई की ओर बढ़ना है, तो हमें खुद ही एक बीड़ा उठाना होगा और हम जो चाहें वो अपने जीवन के लिए मैं जो चाहूँ वो पहनूँगा ना, कोई ज़बरदस्ती तो मुझे आके नहीं पहना देगा कि नहीं-नहीं आपको तो यही पहनना है, राइट? तो ये चीज़ मेरे हाथ में है मुझे लगता है। हमें थोड़ा-सा अ, सशक्त होकर के, दृढ़ होकर के अच्छाई की ओर, नैतिकता की ओर आगे बढ़ने की आवश्यकता है।
जी। अ, रुपेश जी एक सवाल ये है कि अ, जब अभी भी कोरोना काल चल रहा है और जब भी लोग बीमार होते हैं, तो लोगों को ऐसा लगता है कि अ, पैसा ही भगवान है।
जी।
आप इसके बारे में क्या कहेंगे? ये क्वेश्चन आया है Radio Madhuban पर।
<laughs> देखिए, पैसा भगवान होता तो फिर आज जो भी बड़े-बड़े धनाढ्य लोग हैं, वो सारे लोग जैसे अपने आप को स्वर्ग में अनुभव करते, वो कभी बीमार नहीं होते, कभी तकलीफ नहीं होती उनको और ना ही कभी वो मानसिक रूप से कई बार हम देखते हैं कि वो डिप्रेश डिप्रेशन में चले गए या उन्होंने सुसाइड कर लिया। अंदाज़ा आपके सामने बहुत सारी चीज़ें हैं। तो देखिए पैसा अपने आप में महत्वपूर्ण है, हम इस बात को नहीं नकार रहे हैं, आज की जो हमारी चर्चा हो रही है, आप ये ना सोचें कि पैसे को नकारा जा रहा है। पैसा एक आवश्यक तत्व है, आवश्यकता हमारे जीवन में लगी ही रहती है बचपन से लेकर के जीवन पर्यंत। लेकिन कहते हैं ना कि पैसा नमक की तरह है भोजन में डालने के लिए, स्वाद अनुसार ज़रूरी है। यदि ज़्यादा ही हमने नमक डाल दिया तो वो जायका बिगड़ जाता है। तो पैसे के पीछे हम इतना भी ना भागने लगें कि हम अपने मूल्यों को, साथ ही संबंधों को और अपने जीवन के जो आदर्श हैं, उन्हें हम दरकिनार कर दें। क्योंकि यही वो चीज़ें होती हैं जो व्यक्ति का निर्माण करती हैं, यही वो चीज़ें हैं जो हमें सुख, शांति, संतुष्टता प्रदान करती हैं। धन आपको वस्तु दे सकता है, वैभव दे सकता है, आपके लिए अच्छी चीज़ें निर्मित कर सकता है, लेकिन क्या ये आपको मन की शांति दे सकता है? सुकून दे सकता है, आनंद दे सकता है, संतुष्टता दे सकता है? और अल्टीमेटली यदि आप देखेंगे तो व्यक्ति को यही चाहिए होती है। इसीलिए आप धन कमाएँ, लेकिन आवश्यक जितना है उस रूप में और साथ ही सही तरीके से कमाएँ। गलत तरीके से येन केन प्रकारेण मैं कमा लूँ, शॉर्टकट के द्वारा अ, कमा लूँ और यही भगवान है, ये मान्यता छोड़ो। भगवान तो सर्वोच्च सत्ता है ना, पिता है, परमात्मा है और वो सारे संसार के रचयिता हैं। यदि मैं एक बात कहूँगा अपने अनुभव के आधार पे, यदि आप परम सत्ता से जुड़ते हैं, यदि आप अपने आप से जुड़ते हैं, यदि आप अपने जीवन में गुणों और मूल्यों को साथ में लेकर के चलते हैं, तो आपका जीवन कभी भी अभावों में नहीं रहेगा। आप आदर्श भी बनेंगे, संतुष्ट भी रहेंगे और साथ ही साथ आप अपने जीवन के माध्यम से औ औरों को प्रेरित कर पाएँगे।
जी। अ, और धन के बारे में भी हम जानेंगे आपसे आगे और यहाँ पर एक और अ, दोस्त हमारे साथ हैं सुमन जी, मैं चाहूँगी कि आप भी अपना सवाल अ, पूछें।
जी।
सुमन जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
बहुत शुक्रिया।
रुपेश जी, बहुत ही अच्छा टॉपिक है क्योंकि रिसेंटली मैं एक सवाल से टकराई हूँ दो तीन दिन पहले, क्योंकि हम शहर में रहते हैं वी आर प्रोफेशनल तो एक दोस्त है वो अपने परिवार के लिए काफ़ी कुछ करती है, वो शहर में काम करती है और जब वो गाँव जाती है अपने तो उसके परिवार वाले कहते हैं कि फाइनेंशियली उसने बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया अपनी फैमिली का, लेकिन हर वक्त हर सिचुएशन में कोई मेडिकल क्राइसिस हुई या कुछ भी, वो परिवार के साथ रही। उसने अपना करियर भी कई बार दाव पे लगाया फैमिली सपोर्ट के लिए। बट कुछ समय पहले उसके परिवार ने कहा कि तुमने ऐसा किया ही क्या, तुमने कोई ऐसे बहुत पैसे तो दिए नहीं, हमें बहुत फाइनेंशियली तो कोई मदद की नहीं।
जी।
<laughs> तो ये एक जो चीज है उससे बहुत दुख पहुँचा। तो मैं इसके बारे में जानना चाहती हूँ कि क्या आपका बाकी सपोर्ट फाइनेंशियल सपोर्ट के आगे कहीं ना कहीं यहाँ पे पैसे बड़े हैं, तो फैमिली जब ऐसा कहती है तो आप समझ सकते हैं कि अ, हम कैसे इस चीज को टेक करें।
जी, जी, जी। बिल्कुल, जब ऐसी ये चीज़ फैमिली के द्वारा कह दी जाती है या लोगों के द्वारा कह दी जाती है, मुझे लगता है वहीं से ये लोकोक्ति निकल कर के सामने आ गई होगी कि बाप बड़ा ना भैया वाली बात कि भई तुम कुछ भी कर लो, कुछ करो या ना करो, तुम धन तो ज़रूर हमें दो या धन की व्यवस्था ज़रूर करो, तो ये वाली बात। देखिए, परिवार को भी ये बात समझनी चाहिए कि बिटिया है या बेटा है, वो अपनी तरफ से भरसक प्रयास कर रहा है और हर प्रकार से मदद कर रहा है, तो हमें उसे एप्रिशिएट करना चाहिए, जो भी दिया, जितना भी किया उसके लिए हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए। तो ये बात मुझे लगता है पेरेंट्स को, परिवार को ज़रूर अपनाना चाहिए, क्योंकि यदि वो बच्चों को ये बात कहते हैं तो बच्चे कहीं न कहीं थोड़े-से अ, डिप्रेस होते हैं, थोड़े-से वो लो फ़ील करने लगते हैं कि हम इतना कर रहे हैं और उसके बाद भी हमारे पेरेंट्स हैं या फिर हमारे जो रिलेटिव्स हैं, इस बात को मतलब मान्यता नहीं दे रहे हैं या इस बात को एप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं, तो कहीं न कहीं वो थोड़े-से डिमोटिवेट होते हैं, लो फ़ील करते हैं। पेरेंट्स के लेवल पे ये बात है। लेकिन यदि उन्होंने कह भी दिया, तो अब दूसरे पक्ष पे आते हैं, कह दिया कोई बात नहीं, बड़े हैं, उसको हम दिल पे ना लें। कई बार दिल पे वो बात यदि हम ले लेते हैं तो फिर हमारे रिश्ते खराब हो जाते हैं, फिर जितना हम कर रहे थे वो भी हम करना बंद कर देते हैं। अच्छा, उन्होंने कह दिया तो अब ये भी ना करें हम कि अपने सारे मूल्यों को ताक पे रख करके, अपनी जो भी हमारी सुंदर रूटीन है उसको ताक पे रख के केवल धन, धन, धन के ही पीछे भागने लगें क्योंकि इनको उस चीज़ की ज़रूरत है। नहीं, हम अपनी जो भी हमारी सिद्धांत हैं, हमारे नियम हैं, उनके साथ-साथ अपने मन को बहुत सकारात्मक रखते हुए बातें कह दी गई प्यार से, बाद में हम उन्हें दो शब्द सुन कह सकते हैं कि बात ऐसी नहीं है, जो मैं कर रहा हूँ अपनी तरफ से बेस्ट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, बेस्ट कर रही हूँ और भी बेहतर करने की मैं कोशिश करूँगी, आपको आगे किसी चीज की कोई और कमी नहीं होगी। लेकिन उसके लिए फिर अपनी मानसिक स्थिति को थोड़ा सा डगमग कर लेना, उसे नेगेटिव कर लेना, या तो मदद करना बंद कर देना या फिर उनसे बिल्कुल ही डिस्कनेक्ट हो जाना, ये बात ना करें, पॉजिटिव रहें। उन्होंने हो सकता है किसी दबाव में, हो सकता है कोई बहुत ज़्यादा ही परेशानी में ये बात कह दी हो, हम उस बात को दिल में ना रखें। एक बात मुझ मैं कहना ज़रूर कहूँ चाहूँगा इसमें कि कई बार बातों को दिल में रख लेने के कारण संबंध जो है बहुत ही ज़्यादा खराब हो जाते हैं। इसीलिए जो बात अच्छी नहीं है, उसको दिल में ना रखें। वहीं जैसे नहीं वो कहते हैं कि सागर के किनारे आप रेत पे लिख दें, सागर का पानी आए, उसे धो करके चला जाए, उसे हम पत्थर की लकीर की तरह पत्थर पे ना लिख लें दिल पे कि नहीं इन्होंने ये बात कही है, अब तो बस मैं कुछ नहीं करूँगा, ना कोई कनेक्शन रखूँगा। तो इससे परिवार की जो एक भावना है, प्यार है, वो खत्म होता है। तो दोनों तरफ से मैं कहूँगा, बड़े भी बच्चों की स्थिति को समझें और बच्चे भी यदि ऐसी बात हो जाती है, दिल पे ना लें, अपने प्यार, अपने व्यवहार, अपने सम्मान को कायम रखें और अपना बेस्ट करें। अपने अ, धन कमाने के लिए या ज़्यादा धन कमाने के लिए कुछ गलत तरीके अख्तियार ना कर लें या फिर अपने ऊपर ज़्यादा ही लोड ना ले लें। कई बार आपने देखा होगा ज़्यादा ही लोड ले लेते हैं तो वो फिर लॉन्ग टर्म में उनके हेल्थ के लिए, चाहे तन के लिए, चाहे मन के लिए, दोनों के लिए अहितकर होता है। तो एक बैलेंस बनाकर चलने की ज़रूरत है।
जी। और यहाँ पर एक सवाल है, गुंजन राज चोपड़ा जी पूछ रहे हैं कि हमारे सामने कोई रोज अगर चीटिंग कर रहे हैं घर के बड़े फिनेंशियल, तो क्या करें? अगर रुपयों को लेकर के चीटिंग किया जा रहा है तो क्या करें?
रुपयों, अब इन्होंने ज़्यादा क्लियर तो नहीं किया है कि किस रूप में ये चीटिंग हो रही है, परिवार वाले किस रूप में ये चीटिंग कर रहे हैं। हाँ ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि हमसे धन की वो मांग करते रहते हैं, उसका गलत इस्तेमाल करते रहते हैं। तो यदि आपको ऐसा लगता है कि भाई जो धन है, जो आपसे लिया जा रहा है, उसका गलत इस्तेमाल किया जा रहा है, तो थोड़ा-सा आप युक्ति से इस बात को ले सकते हैं। <clears throat> ज़रूरी नहीं है कि जितना आपसे मांगा जा रहा है वो धन दे ही दिया जाए। हमारे पास कई तरीके होते हैं, यदि पता चल गया कि गलत इस्तेमाल हो रहा है तो फिर हम थोड़ा-सा उस बात को पोस्टपोन भी कर सकते हैं कि जो धन आपको दिया जा रहा था, ठीक है, अभी परिस्थितियां ऐसी नहीं है, हम आगे इस चीज़ को आपको देंगे। प्यार से उस बात को हैंडल किया जा सकता है। और यदि मान लीजिए चीटिंग हो ही रही है, आप कभी सीधे संबंध बिगड़े नहीं इस भाव को लेते हुए बहुत प्यार से, सम्मान से यदि अपनी बात को रख भी सकते हैं कि धन का कैसे उपयोग हो, तो भी ये बात मुझे लगता है कि उनकी समझ में आ सकती है यदि आपके संबंध बहुत प्यार भरे हैं। कहने का तरीका होता है कि होता है कि हम बहुत ही रूडली, रफली कोई बात कहते हैं तो सामने वाला व्यक्ति भी हमसे दूर हो जाता है, बुरा मान जाता है। लेकिन धन कितनी मेहनत से कमाया जा रहा है और यदि उसे गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है तो इस तरीके को भी हम सही रूप से उनके सामने रख दें तो मुझे लगता है वो चीज़ को ज़रूर समझेंगे। और आप युक्ति से यदि ऐसा नहीं हो रहा है तो थोड़ा-सा धन जो दिया जा रहा है उसको या तो कम कर दें या थोड़े समय के लिए रोक लें, तो वे स्थितियां ठीक हो सकती हैं।
जी, और यहाँ पर एक और सवाल है, अनुज कुमार द्विवेदी जी पूछ रहे हैं, हालाँकि आपने ये सवाल का जवाब थोड़ी देर पहले आपने दिया था। एक सवाल है, धन बिना जीवन, जीवन बिना धन ज़रूरी क्या है?
जी।
दोनों में से क्या ज़रूरी है?
<laughs> देखिए, दोनों एक-दूसरे पर आश्रित तो हैं ही। जीवन में धन की भी ज़रूरत है और धन है तो हम जीवन का आनंद भी लेते हैं, लेकिन बात वही है कि उतनी ही जैसे हम लोग कई बार कहते हैं ना कि पैसा आवश्यक है, लेकिन जैसे पद, प्रतिष्ठा, पैसा हाँ, इन सब में हम इतना ज़्यादा लिप्त ना हो जाएँ कि अपने परिवार को महत्व देना भूल जाएँ। परिवार, हमारे संबंध, जैसे हम भाई बड़ा ना भैया वाली बात कह रहे हैं, तो कई बार परिवार को एक तरफ रख कर के हम केवल उसी के पीछे लग जाते हैं। जैसे इससे पहले शायद सुमन जी ने ये प्रश्न किया था कि अब प- परिवार वाले बहुत एक्सपेक्ट करते हैं, कहते हैं कि तुमने क्या किया, तुमने कुछ भी नहीं किया। तो कई बार क्या होता है कि हम इसके पीछे ही लग जाते हैं। लेकिन ठीक है, पैसे की आवश्यकता हमें है, लेकिन परिवार उससे कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमारे संबंध उससे ज़्यादा कहीं महत्वपूर्ण हैं, इससे भी कहीं और ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्य है, हम अपनी आत्मिक उन्नति करें, अपने व्यक्तित्व का सुंदर विकास करें, समाज के लिए, विश्व के लिए कुछ ऐसे ठोस कार्य करें, अच्छे कार्य करें, जिन कार्यों के कारण हमें याद किया जाता रहे। मुझे याद नहीं आता कि पैसे को लेकर के आज तक किसी को याद किया जाता हो। किसी के जाने के बाद कि ये व्यक्ति इतना धनाढ्य था अ, शायद ही याद किया जाता है। लेकिन व्यक्ति भले ही सामान्य था, लेकिन उसके कर्म बहुत सुंदर थे, कर्म बहुत श्रेष्ठ थे। आपको याद होगा अल्फ्रेड नोबेल जी की बात कि एक दिन वो सुबह उठे, अखबार पढ़ रहे थे, तो उन्होंने देखा फ्रंट पेज पे ही लिखा हुआ था कि अल्फ्रेड नोबेल जो इस अ, डायनामाइट के आविष्कारक थे, वो अब इस संसार में नहीं रहे। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ, अरे मैं तो ज़िंदा हूँ, ये खबर कैसे छप गई? फिर उनके मन में आया कि देखूँ तो सही कि लोग मेरे बारे में अ, क्या सोचते हैं। तो उन्होंने पढ़ना शुरू किया तो 99% उनके बारे में नेगेटिव कमेंट्स थे, ये बहुत अच्छा हुआ व्यक्ति मर गया, इतने विध्वंसकारी चीज़ का उसने निर्माण किया था, समाज के विध्वंस के लिए, इन सब के विध्वंस के लिए बहुत सारे नेगेटिव कमेंट्स थे। तब उनके मन में ये बात आई कि मैंने अपना पूरा जीवन लगा के जो निर्माण किया था, आविष्कार किया था, उसका तो कोई महत्व ही नहीं है, लोग मेरे बारे में ये सोच रहे हैं। तब उनके जीवन में एक परिवर्तन आया और उन्होंने ये जो आज नोबेल प्राइज़ दिया जाता है अलग-अलग क्षेत्रों में, उसकी स्थापना की कि जो भी कंस्ट्रक्टिव कार्य करने वाले हैं, उन्हें ये इनाम दिया जाए। तो बात ये है कि मेरे जीवन में रहते हुए भी और मेरे जीवन के बाद भी मेरी किस बात को लोग याद रखते हैं। आप देखेंगे पैसे को याद नहीं रखा जाता, लेकिन व्यक्ति की महानता, उसके कर्तव्य, उसके गुणों को, उन्होंने जो समाज के लिए किया, संसार के किया के लिए किया, उस बात को याद रखा जाता है। तो हम अब खुद निर्णय लें कि हम अपने जीवन में किस चीज़ को महत्व देना चाहते हैं। यदि इसके पीछे ही भागते रहेंगे तो ये जो मूल कार्य हैं, जो जीवन में करने हैं हमें, समाज को भी कितनी सारी आवश्यकता है। मैं अपने अपनी बात कहूँ तो जब मैंने सोचा कि मैं अपना करियर बनाऊँ, तो डॉक्टर बनने की बचपन से ही बड़ी इच्छा थी कि मैं डॉक्टर बनूँ डॉक्टर बनूँ। लेकिन थोड़ी जैसे ही बड़े होने के बाद समझ विकसित हुई तो ये बात आई कि आज समाज को किस चीज़ की ज़रूरत है। गली-गली में डॉक्टर्स मिल सकते हैं, लेकिन जो नैतिकता का पतन हो रहा है, मूल्यों का पतन हो रहा है, चरित्र का पतन हो रहा है, इनके लिए कौन कार्य कर रहा है? तो brahmakumaris विद्यालय का जैसे ही परिचय मिला, मैंने देखा कि ये विद्यालय पूरी तरह से समर्पित है नैतिकता के उत्थान के लिए, चरित्र के उत्थान के लिए, समाज को श्रेष्ठ बनाने के लिए, और सचमुच इसी चीज की आवश्यकता है। तो लगाव यहाँ की ओर हो गया। तो हमें खुद देखना है कि समाज को आज किस चीज की जरूरत है, उस कार्य के लिए हम अपने आप को लगाएं। धन आवश्यक है निश्चित रूप से, लेकिन उससे कहीं ज्यादा आवश्यक ये चीजें हैं। पेट को दो रोटी की ही आवश्यकता होती है। वो कहते हैं ना, इच्छा और आवश्यकता दोनों दो अलग-अलग चीजें हैं। हम जब इच्छाओं के पीछे भागते रहते हैं तो इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती। नहीं, आप एक टू व्हीलर लेंगे, स्कूटर लेंगे, उसके बाद आपको लगेगा नहीं मैं बाइक ले लेता हूँ, फिर लगेगा नहीं मैं मारुति ले लूं, उसके बाद लगेगा नहीं मैं थोड़े से और एक्सपेंसिव कार ले लूं। तो ये इच्छाएं तो आपकी बढ़ती रहेंगी। एक छोटा सा घर है, अब थोड़ा बड़ा घर हो जाए और बंगलो हो जाए। इच्छाओं के पीछे नहीं, लेकिन आवश्यकता जो है जरूर उसकी पूर्ति करते हुए हमें अपने एक विशाल लेवल पर अपने जीवन के बारे में और साथ ही समाज के बारे में जरूर सोचना चाहिए।
जी, और अभी सुमन जी एक क्वेश्चन पूछना चाहती हैं। जी पूछिए अपना सवाल।
जी आ, जी रुपेश जी, वैसे तो बहुत अच्छे अच्छे सवाल हो चुके हैं और एक्चुअली ये सारे सवाल बहुत ही मेरे मन में भी आ ही रहे थे, बहुत रेलिवेंट थे। एक सवाल फिर से मैं अपनी प्रैक्टिकल लाइफ से पूछना चाहती हूँ, क्योंकि शहरों में बहुत सारे जानकार दोस्त हैं, लड़कियां हैं, लड़कियां दोस्त, उनके मन में हमेशा एक सवाल आता है कि उनके घर वाले या दोस्त कहते हैं कि गांधी से नहीं अंबानी से शादी करेंगे।
जी।
तो ये आज के डेट में ये बहुत एक कोट बहुत फेमस सा हो गया है कि हम गांधी नहीं चाहिए अंबानी चाहिए। तो ये थोड़ा सा उनके लिए बहुत कॉन्सेप्ट मतलब समझना मुश्किल है, लेकिन आप समझ सकते हैं ये सवाल क्यों किया जाता है कि वो अच्छाई नहीं चाहिए हमें लेकिन पैसे होने चाहिए।
जी।
तो वो किस तरह से चुने इस चीज को, अपने जीवन के फ्यूचर को? अगर इस कोट के आधार पे सोचे तो बहुत ही डिफिकल्ट होगा, तो कैसे वो डिफाइन करेंगे इन दोनों चीजों को, थोड़ा सा आप क्लियर करें।
बिल्कुल, देखिए आपने एक बहुत बड़ी बात कही है। अब बड़े यदि ये कह रहे हैं कि गांधी को नहीं चुनना है, अंबानी को चुनना है, तो ये मुझे लगता है कि बहुत ही चिंता का विषय है। कम से कम बड़ों को, जो बड़े हैं उन्हें तो अब इतना उन्होंने जीवन देखा है तो ये जरूर कहना चाहिए था कि नहीं, अंबानी तो बहुत हो सकते हैं लेकिन गांधी कोई कोई है। और एक चीज यदि आप देखें सुमन जी, आज क्या, क्योंकि बहुत ही प्रैक्टिकल है यूथ, इसलिए मैं प्रैक्टिकल बात ही कहूंगा।
आप धन से हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, भले आप इसे एक अ, एक को कोटेशन के रूप में ले लें या एक राजनीति वाक्य की तरह ले लें, लोग सोचते हैं कि नहीं ये दीवारों में और किताबों में ही ठीक लगते हैं, लेकिन विचार करके देखें ये कितने गहरे हैं कि आप धन से केवल मकान खरीद सकते हैं, घर नहीं खरीद सकते। आप धन से अ, दवा खरीद सकते हैं लेकिन स्वास्थ्य नहीं खरीद सकते। आप धन से अच्छी घड़ी खरीद सकते हैं लेकिन समय नहीं खरीद सकते। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। आप बड़े घर में विवाहित हो जाएँ, बहुत अमीर व्यक्ति से विवाहित हो जाएँ, थोड़े समय के बाद आपको ऐसा प्रतीत होने लगेगा, हमारा बहुत सारे लोगों से मिलना-जुलना होता रहता है कि सचमुच जिस चीज़ की मुझे आवश्यकता है वो ये बाहरी तामझाम नहीं है। थोड़े समय के लिए आपको चकाचौंध अपनी ओर आकर्षित करता है, लेकिन यदि आपके पति शराबी हों, कबाबी हों, आपके साथ लॉयल ना हो, वफ़ादार ना हो, कहीं और उनके संबंध हो, तो क्या आप अंबानी को पसंद करेंगे? सॉरी, नाम मुझे नहीं लेना चाहिए वैसे, लेकिन ये केवल यहाँ भी हम एक कहावत की ही बात कह रहे हैं कि धनवान, यदि धनवान चरित्रवान नहीं है, आपके अलावा वो 10 और लोगों के साथ लगा हुआ है, यदि वो व्यक्ति गुणवान नहीं है, यदि वो शराब में लगा हुआ है, ड्रग्स में लगा हुआ है, गलत धंधों में लगा हुआ है, तो भी क्या आपको धनवान ही पसंद होगा? यदि वो व्यक्ति अपने देश के लिए, समाज के लिए नहीं जीता, अपने लिए जीता है, स्वार्थ में है वो व्यक्ति, तो क्या आपको लगेगा कि ऐसे व्यक्ति से ही हमें अपने जीवन का डोर बांधना चाहिए? अब खुद ही हमें विचार करना है कि हमें ऐसे व्यक्ति से करना है या फिर ऐसे गांधी व्यक्ति जो सज्जन है, जो निर्मल है, जो गुणवान है, भले ही वो बहुत धनवान नहीं है, लेकिन एक बात की गारंटी तो जरूर दी जा सकती है कि वो व्यक्ति आपसे वफादार रहेगा, वो व्यक्ति आपको कभी दुख दुखी नहीं होने देगा, वो व्यक्ति जीवन पर्यंत आपके साथ रहेगा। और जिस धनवान की आप बात कर रहे हैं, संभव है कि वो 1 साल 2 साल के बाद डिवोर्स के केसेस आप देख लें, हमारे कोर्ट में भरे हुए हैं। और कारण यही है कि व्यक्ति आज बस इसी, इसी सोच के साथ चल रहा है कि नहीं धनवान है, अच्छा है, लेकिन वो धनवान आज आपके साथ है, कल किसी और के साथ है, परसों किसी और के साथ है, क्योंकि धन तो है लेकिन चरित्र नहीं है, धन तो है लेकिन मूल्य नहीं है। एक बात और कह दूं कि ये सभी धनवान लोगों की बात मैं नहीं कर रहा हूं, लेकिन जिस ढंग से ये बात रखी गई है उस रूप में मैं कह रहा हूं कि यदि आपको दो लोगों में चुनना पड़े तो मैं यही कहूंगा, और आप भी इस पर विचार कीजिएगा कि गांधी यहाँ ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारे लिए, क्योंकि वो ताउम्र हमारे साथ हैं, सुख दुख में हमारे साथ हैं, वो समाज और संसार के कल्याण के लिए सोचते हैं, केवल अपने लिए नहीं सोचते। अब हमें विचार करना है कि हमें किस दिशा में चलना है।
जी, वैसे तो गांधी जी हमारे जेब में भी रहते हैं पैसों के रूप में, धन के रूप में और यहाँ पर एक सवाल है कि आज के जो हम अ, एजुकेशन फ़ील्ड में जब हम एजुकेशन ले रहे हैं, तभी भी बोला जाता है कि आपको प्रेज़ेंटेबल होना ज़रूरी है और इसके साथ-साथ एजुकेशन भी ज़रूरी है और अगर कहा जाए जैसे सुमन जी कहती हैं, लड़कियों के बारे में उन्होंने बात की, तो ब्यूटी भी ज़रूरी है और इन सभी के लिए हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है।
<laughs> जी, जी।
तो अ, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? एक सवाल आया है।
नहीं, ये ज़रूर है। देखिए अ, हम लोग शुरू से इस बात की चर्चा कर रहे हैं और इस बात को बिल्कुल ही अन्यथा ना लें कि हम धन के खिलाफ हैं, धन के विरोध में हैं। धन बिल्कुल कमाया जाए, धन अच्छे से कमाया जाए, आप जितना अच्छे से कमा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कमा रहे हैं, कमाएँ क्योंकि धन का केवल दुरुपयोग नहीं है, धन एक आवश्यकता भी है, धन का सदुपयोग भी है। इसीलिए हम अच्छे से अच्छी क्वालिफ़िकेशन भी हम अ, अर्जित करें, हम अपने शरीर का भी ध्यान रखें, अपनी सुंदरता का भी ध्यान रखें, हम जहाँ भी जाते हैं, अच्छे स्थानों पे जाते हैं, अपने परिधान को भी हम अच्छे से अच्छा रखना चाहते हैं और इन सब के लिए धन की ज़रूरत है। तो धन के खिलाफ की बात नहीं है, लेकिन धन वाली मानसिकता वो नहीं होनी चाहिए, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि नहीं धन ही सब कुछ है, धन ही भगवान है और जिस प्रकार से भी धन कमाया जा सके, आप समझ सकते हैं कि किस-किस प्रकार की बात ह हम सोचते हैं या आज हो रही है। हम कितने शॉर्टकट्स अपना लेते हैं, चाहे हमा- हमें अपना तन भी कहीं देना पड़े, हम उसके लिए भी हिचकिचाते नहीं हैं, चाहे कोई गलत तरीका अख्तियार करना पड़े, चाहे वो ड्रग्स वाली बातें हैं, जो इल्लीगल चीज़ें हैं, वहाँ भी हम लग जाते हैं क्योंकि वहाँ से हमें धन मिल रहा है। तो ये तरीके नहीं, धन आप कमाएँ लेकिन एक बहुत ही स्वच्छता से, जिस स्वच्छता की बात हम करते हैं कि नहीं ऐसे जिसमें आपका मन कचोटे नहीं। आप अपनी योग्यता के आधार पर अच्छे से अच्छा क्वालिफ़िकेशन अर्जित करें, अच्छे से अच्छी पोज़ीशन पे जाएँ क्योंकि वहाँ रह कर के आप समाज की भी सेवा करेंगे, आपको धन भी मिलेगा जिसके आधार पे आप समाज की भी सेवा करेंगे, अपनी भी ज़रूरतों को पूरा करेंगे। लेकिन जो धन-धन की बात हम कर रहे हैं, वो गलत तरीकों की बात कर रहे हैं, उस मानसिकता की बात कर रहे हैं कि नहीं धन ही सब कुछ है। आप सही तरीके से धन को ज़रूर अर्जित करें, जब गलत तरीका होता है, तो मन कभी भी आपका प्रसन्न नहीं रह सकता, मन कभी भी आपका एक प्रकार से आनंदित स्थिति में नहीं रह सकता और ये जो आज आप देख रहे हैं, आज जितने भी तनाव की स्थिति है, डिप्रेशन की स्थिति है, इसका कहीं न कहीं कारण ये भी एक है कि हमने धन को ही सब समझ लिया, अब धन नहीं है तो फिर हम अपने आप को लो फ़ील करने लगते हैं, डिप्रेस फ़ील करने लगते हैं और यदि धन है तो उनका गलत इस्तेमाल करते हैं, गलत तरीके इस्तेमाल करते हैं धन अर्जित करने के लिए, फलतः ये सारी चीज़ें जो आज आप देख रहे हैं, संबंधों में अनबन, मानसिक तनाव, डिप्रेशन या बीमारियाँ या सुसाइड, ये सारी चीज़ें उसका रिज़ल्ट है। यदि हम सही-सही तरीके से आगे बढ़ते, तो इन सब चीज़ों की कहीं कोई आवश्यकता ही नहीं होती, ना कहीं इसका नाम होता। क्या हमने आज से 25 साल पहले, 50 साल पहले डिप्रेशन की बात सुनी थी, स्ट्रेस की बात सुनी थी, आत्महत्या की बात सुनी थी?
हुँ।
होता रहा होगा इक्का-दुक्का, लेकिन अब तो आए दिन हर गली, हर चौराहे पे अ अ, हमेशा टेलीविज़न पे ये बातें दिखाई देती। कारण क्या है? रूट हमें देखना होगा कि कहीं न कहीं हमारी जो रूट है, हमारी जो संस्कृति है, हमारा जो हमारा जो एक मूल्य रहा है, उस मूल्य से कहीं न कहीं थोड़े से हम हट गए हैं। हम कमाएँ, अच्छे से कमाएँ, हमारे जो भी श्रोता और दर्शक आज बैठे हुए हैं, हम तो दुआएँ देंगे radio Madhuban की तरफ से कि आप सभी बहुत-बहुत धनवान बनें। आप अंबानी से भी आगे निकल जाएँ, ऐसी हमारी दिल की दुआएँ और शुभकामनाएँ हैं। लेकिन तरीका हमारा स्वच्छ, पवित्र और श्रेष्ठ हो, तो फिर निश्चित रूप से आप दुआएँ कमाएँगे, अन्यथा आप देखेंगे आज लोग धन के साथ बद्दुआ कमा रहे हैं। और धन के साथ जो बद्दुआ आ रही है ना, हम जो खींच रहे हैं गलत तरीके से, लोगों को पता हो या ना हो, पुलिस को पता हो या ना हो, मुझे तो पता है कि मैं किस गलत तरीके से वो कमा रहा हूँ। और वो जो बद्दुआ आ रही है, वो जो एक प्रेशर आ रहा है आत्मा के ऊपर, मन के ऊपर, वो फिर हमें बहुत ज़्यादा नीचे गिरा देता है नैतिक रूप से। और वही कारण है आज ये जो सारी आज सामाजिक अस्थिरता आप देख रहे हैं, डिप्रेशन की स्थिति देख रहे हैं, सुसाइड की स्थिति देख रहे हैं या नेगेटिविटी देख रहे हैं।
जी। अ, आप बार-बार रुपेश जी एक अ, बात ज़रूर कह रहे हैं कि सही तरीके से धन कमाना ज़रूरी है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि अगर मैं अ अ, सैलरी के तौर पे एग्ज़ाम्पल के तौर पे अगर मैं 50,000 कमा रही हूँ, लेकिन मेरे अ, पड़ोसी जो हैं वो भी सेम पोज़ीशन पे नौकरी कर रहे हैं, लेकिन वो गलत तरीके से 1 लाख कमा रहे हैं और हम देख रहे हैं कि उनके बच्चे भी अच्छे से पढ़ रहे हैं, उनके घर में कार है, सब कुछ है, लाइफ़ भी अच्छे से जी रहे हैं, तो क्यों ना मैं उस तरीके से धन कमाऊँ?
बात आपकी सही है, ये एक गलत चीज़ हो गई है हमारे समाज में मैं कहूँगा कि अ, ठीक है एजुकेशन के लिए भी धन की ज़रूरत है, हर जगह धन की ही ज़रूरत है। और व्यक्ति फिर सोचता है कि भई मेरे भी बच्चे हैं, उन्हें भी मुझे अच्छी शिक्षा दे देनी है, अच्छा मतलब स्टैंडर्ड लाइफ़ देनी है, नहीं दूँगा तो फिर वो भी कहेंगे कि हमें एक अच्छा जीवन नहीं दिया, हमें अच्छी शिक्षा नहीं दी। ये बात वो कहते हैं, तो ये एक चीज़ नेगेटिव रूप से आ गई है, लेकिन मैं ज़रूर जिन्होंने भी ये प्रश्न किया है या आपने लोगों की तरफ से ये बात रखी है, कहना चाहूँगा कि ये जो एक गलत तरीके से मान लीजिए अब वो सैलरी आप सेम पोज़ीशन पे हैं, सैलरी के अलावा वो कहीं और से ले रहे हैं, तो इसका सीधा-सा अर्थ है कि वो रिश्वत ले रहे हैं या कोई गलत तरीका अपनी पद पोज़ीशन का गलत इस्तेमाल करके धन कमा रहे हैं, ले रहे हैं।
यदि आप देखेंगे, मैंने अ, बहुत बारीकी से इस पर गौर किया है, चूँकि अ, एक spiritual फ़ील्ड पे हम चल रहे हैं, इस नाते से भी मैं कहूँगा, लेकिन एक केस स्टडी की गई है कि यदि व्यक्ति गलत तरीके से धन लाता है, तो गलत तरीके से वो निकल भी जाता है। बच्चे गलत संगतों में आ जाते हैं, बच्चे नशा करने लगते हैं या गलत रास्ते पे निकल जाते हैं, ये चीज़ देखी गई है, ज़्यादातर ये चीज़ देखी गई है। तो हम ये सोचते हैं कि जो धन आ रहा है, कैसे भी आए, कम से कम इनकी पढ़ाई में लगेगा, इनके भविष्य में लगेगा, लेकिन जो धन गलत तरीके से आया है, जिसमें एक बद्दुआ भी है और एक पाप का अंश भी है, यदि मैं आध्यात्मिक भाषा में कहूँ तो, तो वो कभी भी बच्चों के लिए फलता-फूलता नहीं है, कभी नहीं। हमें दिखाई दे सकता है कि वो बहुत अच्छे अ, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, फ़ॉरेन में पढ़ रहे हैं, लेकिन जब आप देखेंगे उनके जीवन को आगे चल कर के, तो आप निश्चित रूप से पाएँगे कि कहीं न कहीं एक गिरावट की स्थिति उनके जीवन में आती है, देर-सवेर ज़रूर, क्योंकि कर्म फिलॉसॉफी है और हमारे पूरी संस्कृति में, हमारे देश में, हमारे धर्म में कर्म फिलॉसॉफी को सभी धर्मों में इस चीज़ को माना गया है कि एक्शन का रिएक्शन ज़रूर होता है। यदि आपने गलत तरीके से धन कमाया है, उसका रिएक्शन आप पर, बच्चों पर ज़रूर आएगा, चाहे उनके शारीरिक स्वास्थ्य की बात हो, मानसिक स्वास्थ्य की बात हो। तो बाहर से केवल बड़ी-बड़ी अट्टालिका देख लेना, जो बड़े बंगले में रहता है वो बहुत सुखी है, आप इस मानसिकता से बाहर आइए। वो चैन की नींद नहीं सोता, वो अ, रात को गोली खा के सोता है। ये बात हमें समझनी चाहिए। इसीलिए ये ना सोचें कि बड़े घर में रहना, बड़ी पोज़ीशन पे पहुँच जाना, अच्छे कॉलेज में उनको पढ़ाई के लिए डाल देना, तो वो बहुत बड़ी बात हो गई और हमें भी ऐसा करना चाहिए, नहीं। ये भी तो देखें कि उनके अंदर अ, मूल्य कैसे आ रहे हैं। वो क्या मन से शांत हैं, मन से संतुष्ट हैं, मन से आनंदित हैं, रात को क्या उनको चैन की नींद आ रही है, क्या शारीरिक रूप से वो स्वस्थ हैं? आप ये सब चीज़ें भी तो देखें और यही तो जीवन की मूल आवश्यकताएँ हैं ना। यदि आप संतुष्ट ही नहीं हैं, खुश ही नहीं हैं, मन ही अशांत है, आप डिप्रेस हैं, आपके पास सब कुछ है लेकिन आप उनका उपभोग नहीं कर पा रहे हैं और ये स्थिति बन रही है, आप देखो बड़े-बड़े लोग हैं, डायबिटीज़ हो गया है, 56 प्रकार के खाने को चीज़ें हैं मीठा, लेकिन वो मीठा नहीं खा पा रहे हैं। हार्ट की तकलीफ है, वो कोई भी तली-भुनी चीज़ें बहुत पसंद थी उनको, लेकिन आज वो नहीं खा पा रहे हैं। सब कुछ है लेकिन उपभोग नहीं का कर पा रहे हैं। कारण? जिस तरीके से धन आया है, उसका रिज़ल्ट आज नहीं तो कल दिखाई देता ही है। इसीलिए इस मानसिकता को हम थोड़ा-सा अलग रखें। यदि आपने भले सादगी से हमारी संस्कृति क्या है? सादा जीवन उच्च विचार, दिखावे वाली संस्कृति नहीं है हमारी। यदि हम जितना मिल रहा है, उसमें ही यदि बच्चों को अच्छे संस्कार देते हुए, आप अच्छी शिक्षा शिक्षा के लिए लोन भी आजकल लिए जा सकते हैं। आप शिक्षा के लिए यदि लगता है कि आवश्यकता, आप वो लोन लीजिए, बच्चे यदि योग्य हैं, तो वो ज़रूर उस लोन को भी चुक्त करने में आपके आगे चल के मदद करेंगे। इसीलिए चादर जितनी है हम उतनी फैलाएँ, चादर को बढ़ाने के लिए गलत तरीके अख्तियार ना करें, मैं तो ये सजेस्ट करूँगा। और ये शाश्वत सत्य है जिस शब्द को मैं हमेशा इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि ये अ, कर्म फिलॉसफी है जो लौट करके हमारे पास ज़रूर आती है। इसलिए अच्छे तरीके से, सच्चे तरीके से, ईमानदारी से आप आगे बढ़ें, ये ना सोचें कि ईमानदारी का ज़माना नहीं है। हम आदर्श प्रस्तुत करें, एक गांधी जी ने सत्य और अहिंसा का आदर्श प्रस्तुत किया, तब क्या कोई सोच सकता था कि सत्य के आधार पे, अहिंसा के आधार पे अंग्रेज़ों को भगाया जा सकता है? किया गया। हम क्यों नहीं कर सकते? मुझे हमेशा लगता है कि हम आदर्श निर्मित करें, हम एक ऐसे योद्धा बने कि एक अच्छे मार्ग पर चलकर दिखाएँ, हमारे पीछे पूरा कारवां चलेगा, स्थितियाँ बदलेंगी, कलयुग सतयुग में बदलेगा, मैं उसके निमित्त बनूँ ना, हम ऐसा क्यों नहीं सोचते?
जी। जी, बिल्कुल। और अ, यहाँ पर एक बात है कि संतोष धन आप आप पहले भी ज़िक्र कर चुके हैं इस बारे में, तो इस संतोष धन के बारे में थोड़ा और समझाएँ विस्तार से।
जी। जी, वैसे हमारी अ अ, मुझे लगता है ग्रंथों में, धर्म ग्रंथों में इसका बहुत वर्णन आता है कि संतोष धन आ जाने के बाद फिर और किसी धन की आवश्यकता नहीं होती है। और सचमुच ये धन सबसे इम्पोर्टेंट है और ये धन आपको बाहरी धन से कभी भी प्राप्त नहीं हो सकता। ये तो जब हम औरों की मदद करते हैं, औरों के लिए जीते हैं, औरों का कल्याण करते हैं, औरों की दुआएँ लेते हैं और साथ ही साथ अपने आप को भी आध्यात्मिक रूप से संपन्न बनाते हैं, अपने आप को सर्वोच्च देखिए जीवन का अ, अर्थ क्या है या जीवन की सार्थकता किस चीज़ में है, जीवन का लक्ष्य क्या है? आप देखेंगे हमारे धर्म ग्रंथों में भी अंततः यही बात आती है कि नहीं मोक्ष को प्राप्त कर लेना। यद्यपि मोक्ष की परिभाषा अलग है, लेकिन धर्म अंततः आता है, अध्यात्म अंततः आता है। धन का वहाँ ज़िक्र है, लेकिन फाइनली हमारे जीवन का लक्ष्य जो है वो अध्यात्म है। वो है सर्वोच्च सत्ता से जुड़ जाना, वो है संसार को कुछ देना, समाज को कुछ देना, औरों के लिए जीना। संतोष इससे प्राप्त होता है। आप धन से या अन्य चीज़ों से संतुष्टता प्र प्राप्त नहीं कर सकते। कहीं पे भी कोई दुकान ऐसी नहीं होगी जहाँ से आप संतुष्टता खरीद के ला सकते हो। जो मन करता है ना कि हाँ, मन मेरा बिल्कुल तृप्त हो गया, मुझे जो चाहिए था जीवन में वो मिल गया, वो तृप्ति तभी आती है जब व्यक्ति अपना आत्म उत्थान करता है, आत्मचिंतन करता है, अपने आप से जुड़ता है और उस परम सत्ता जो सृष्टि के निर्माता हैं, हम सबके माता-पिता हैं, उनसे जुड़ता है और जीवन की सार्थकता को समझता है कि मैं इस संसार में कल्याण के लिए आया हूँ, कुछ दे करके जाऊँ, कुछ ऐसा करके जाऊँ जो औरों के लिए भी प्रेरक हो, आदर्श हो। और जब ये देने की भावना व्यक्ति के अंदर आ जाती है, तो उसके लिए फिर धन अपने आप आता चला जाता है, चीज़ें अपने आप चली आ जाती चली आती हैं। क्योंकि एक लॉ है ये कि जब व्यक्ति के अंदर ना एक विशाल भाव आता है कि मैं सबका कल्याण करूँ, सबको दूँ, तो आपके पास वो सब चीज़ें आ जाती हैं जो आपको दूसरों को देने की आवश्यकता है।
आ जाती हैं जो आपको
यहाँ से संतोष प्राप्त होता है। तो इसलिए मैं यही कहूँगा जो है, जितना है, ईश्वर का शुक्रिया अदा करें। होता ये है कि जो हमारे पास नहीं है ना, हम उसके पीछे भागते हैं। मैं एक एग्ज़ाम्पल हमेशा शेयर करता हूँ, शायद हमारे अ, श्रोताओं और दर्शकों के साथ पहले भी मैंने किया हो, कि बॉम्बे में एक बार मैं कहीं जा रहा था, तो मेरी ट्रेन लेट थी, मैं वेट कर रहा था।
श्रोताओं दर्शकों एक बार मैं जा रहा
वहाँ मैंने एक अ, भिक्षुक को देखा जिसका एक हाथ नहीं था, एक पैर नहीं था। लेकिन वो बहुत खुश था, बहुत संतुष्ट था, भिक्षा भी माँग रहा था। जो दे रहा था, उसे भी दुआएँ दे रहा था, जो नहीं दे रहा था, उसे भी दुआएँ दे रहा था। आमतौर पे ऐसा होता है कि यदि कोई देता है तब तो हम उसे वो भिक्षुक जो होते हैं बहुत दुआएँ देते हैं कि हाँ, खुश रहो, अच्छी पत्नी मिले, अच्छा घर मिले आदि-आदि। लेकिन यदि आपने उसे भिक्षा नहीं दी, तो फिर वो बददुआ भी देने लगते हैं कि जा तेरा सत्यानाश हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, आदि-आदि। लेकिन वो जो भिक्षुक था बड़ा अलग-सा लग रहा था, एक हाथ नहीं, एक पैर नहीं, मुस्कुरा रहा है, सबको दुआएँ दे रहा है, दे रहे हैं तो भी, नहीं दे रहे हैं तो भी। मैं उनके पास गया, मैंने उनसे एक बात पूछी कि अ, मैं आपको ज़रूर बहुत कुछ देना चाहता हूँ, दूँगा, लेकिन मैं पहले एक चीज़ और आपसे जानना चाहता हूँ कि आपका एक हाथ नहीं है, एक पैर नहीं है, आप भिक्षा भी माँग रहे हैं, क्या आप कभी ईश्वर से शिकायत नहीं करते कि प्रभु अ, कम से कम हाथ-पैर नहीं दिया, तो कम से कम कुछ इतना तो दे दिया होता मुझे धन कि मैं भिक्षुक नहीं बनता, मुझे अ, माँगने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हुँ।
और साथ ही आप मुस्कुरा भी रहे हैं, आपके चेहरे पे लगातार मैं मुस्कान देख रहा हूँ। तो उसने एक बहुत बच अच्छी बात कही जो मैं आज अपने सभी श्रोताओं के साथ शेयर करना चाहूँगा। उसने कहा कि मैं ये नहीं देखता कि भगवान ने मुझे क्या नहीं दिया है। मैं ये देखता हूँ कि भगवान ने मुझे क्या दिया है और जो दिया है उसके लिए मैं शुक्रिया अदा करता हूँ प्रभु का कि प्रभु तुमने मुझे कितना अच्छा परिवार दिया है, कितनी अच्छी पत्नी दी है, कितने योग्य बच्चे दिए हैं जो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, जो बहुत योग्य हैं, अच्छी तरह से पढ़ रहे हैं, संतुष्ट हैं, मेरे साथ खुश हैं। आपने मुझे कितना अच्छा परिवार दिया है, मुझे छत दिया है, कइयों के पास तो छत भी नहीं है, आपने मुझे छत दिया है, सुंदर परिवार दिया है। उसकी ये बात सुन कर के, ये बात मैं अ, प्रायः शेयर करता हूँ जहाँ कहीं भी भारतवर्ष में या अन्य स्थानों पे मुझे जाने को मिलता है, जब कभी ये संतोष धन की बात आती है, हमारी मानसिकता हो गई है कि हमारे पास जो नहीं है उसके पीछे भाग करके हम अपने संतोष को, अपने सुकून को, अपने सुख को खो देते हैं कि अ, पड़ोसी के पास एक अच्छी सी गाड़ी है, मेरे पास नहीं है, या मेरे मित्र के पास ये फलानी चीज है, मेरे पास नहीं है। जब मेरे पास होगी तब मैं संतुष्ट होऊंगा, तब मैं अ, खुश होऊंगा और तब मैं भगवान को धन्यवाद दूंगा। तो हमने अपनी खुशी का आधार, अपने संतोष का आधार कंपैरिजन, मतलब इसके पास जो है वो मेरे पास हो। जब कंपेयर करते हैं हम खुश और संतुष्ट नहीं रह सकते। जो ईश्वर ने दिया है मैं बहुत संतुष्ट हूँ, प्रसन्न हूँ और दिल से उसका शुक्रिया अदा करें कि प्रभु आपने जो दिया है आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और संतोष का अर्थ ये भी नहीं है कि हम आगे फर्दर एफर्ट करना छोड़ दें, आगे बढ़ना छोड़ दें, कमाई करना छोड़ दें, अपने बिजनेस को बढ़ाना छोड़ दें। संतोष का ये भी अर्थ नहीं है। संतोष को हम इस अर्थ में जरूर समझें, जो है संतुष्ट रहते हुए, जो मिला उसमें संतुष्ट रहते हुए हम सतत आगे की ओर बढ़ते चलें, उन्नति करते चलें। जब एक ऐसी मानसिकता आप अपने अंदर ले आएंगे जो एक आध्यात्मिक पॉजिटिव भाव के साथ, एटीट्यूड के साथ ही डेवलप होता है, तो सचमुच ये सबसे बड़ा धन हमारे जीवन को हमेशा आनंदित रहे, रखेगा और हमारे चेहरे पे हमेशा मुस्कान रहेगी, एक संतोष रहेगा। अन्यथा लोग ऐसे होते हैं कि वो संतोष का भाव होता ही नहीं, चाहे कितना भी मिल जाए। वो कहा ना, एक व्यक्ति के पास इतना धन था कि उसकी सात पीढ़ी खा सकती थी, उस फिर भी वो उदास रहा करता था, चेहरा मुरझाया रहता था, दुखी रहता था। उसका एक दोस्त आया, बोला कि अरे यार तेरे पास इतना धन है कि सात पीढ़ी खा सकती है, फिर भी तू इतना उदास क्यों रहता है, दुखी क्यों रहता है? तो बोला इसीलिए तो दुखी रहता हूँ कि मेरी आठवीं पीढ़ी क्या खाएगी, मुझे इस बात की चिंता है, <laughs> मैं इसलिए दुखी रहता हूँ। तो देखिए ये एक मानसिकता है ना कि चाहे तो आप दो रोटी में संतुष्ट हैं, खुश हैं, ईश्वर को शुक्रिया अदा कर रहे हैं, और चाहे तो आपके पास अंबानी जी जितना धन हो तो भी आप मुरझाए हुए हैं कि पता नहीं मेरी आठवीं पीढ़ी क्या खाएगी। इस मानसिकता से बाहर आए, ईश्वर ने जीवन दिया है, वो आपकी, आपको सब कुछ देंगे, आपकी सब आवश्यकताएं पूरी करेंगे। आप दिल से अच्छाई के मार्ग पर, सच्चाई के मार्ग पर चलते हुए परिश्रम करते चलें, कभी भी अभाव नहीं होगा और जीवन संतोष धन से भरा रहेगा।
जी, और एक लास्ट सवाल सुमन जी पूछना चाहते हैं। जी, सुमन जी अपना सवाल रखें।
जी रुपेश जी, एक कहावत है हमारे बंगाली में कि खुदा राजे पृथ्वी गद्यमय पूर्णिमार चाँद जेन झलसानो रुटी। ये आपको मैं हिंदी में थोड़ा सा एक्सप्लेन करती हूँ। ये है कि जब पेट में आपकी भूख है, खाने को नहीं है, तो और आपको बोला जाता है कि पूनम की रात का चांद है, इसे देखकर तुम कविता लिखो।
हम्म।
तो पेट में खाना नहीं है, पैसे नहीं है, भूख लगी है और पूनम के चांद को देखकर कविता लिखनी है, तो ऐसी सिचुएशन में तो हम पागल हो जाएंगे।
हम्म।
मतलब ऐसी सिचुएशन में तो हमें कविता तो नहीं लिख सकते। तो इस जगह आपको क्या लगता है, धन की थॉट में क्या आना चाहिए?
जी।
पॉजिटिव सोच तो आना पॉसिबल ही नहीं है, तो उस वक्त हमारे दिमाग की स्थिति आप समझ सकते हैं। इस जगह थोड़ा सा बताइए कि कैसे इस चीज को एक्सेप्ट करें?
बिल्कुल। देखिए, ये एक कठिन स्थिति होती है, यदि जीवन में कोई ऐसा दौर आ जाता है, तो फिर ये बात ज़रूर आती है कि हाँ भई, ऐसे समय पे जिसको कहते हैं हिंदी में आपने बंगाली में कहा और हिंदी में इस बात को कहते हैं भूखे पेट भजन ना होए गोपाला, ले ले अपनी कंठी माला <laughs> कि भाई पहले मुझे भूख लग रही है, खाने दे, उसके बाद ही मैं भजन करूँगा। स्थिति ऐसी आती है। लेकिन यदि ऐसी स्थिति है, मैंने एक बात जो आपको कही, ईश्वर ने हमें योग्य बनाया है, शक्तियाँ दी हैं, सामर्थ्य दिया है, हमें विवेक दिया है, हम अपने विवेक का सुंदर इस्तेमाल करें। यदि हमारे पास ऐसी स्थिति है कि खाने के लिए भी कुछ नहीं है, तो बुद्धि ईश्वर ने दी है, विवेक ईश्वर ने दी है, समाज दिया है, परिवार दिया है। हम ऐसे समय पे अपने विवेक का प्रयोग करते हुए उसकी व्यवस्था ज़रूर कर सकते हैं। और साथ ही यदि ऐसी स्थिति में हम हैं, तो हमें ज़रूर ये भी सोचना चाहिए, मान लीजिए कि उस समय आपसे भजन नहीं होता, आप पॉज़िटिव नहीं भी रह पाते हैं, तो भी एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, यदि व्यक्ति अपने विवेक को ऐसे समय पे नहीं छोड़ता, अपनी अच्छी सोच को नहीं छोड़ता, पॉज़िटिव बना रहता है, राह ढूँढता है, क्योंकि व्यक्ति जब पॉज़िटिव रहता है ना, शांत रहता है। देखिए अध्यात्म का भाव ये नहीं है कि भई अ, आप भूखे पेट रहें और उसके बाद भी आप अ, बस भजन ही करते रहें, ये नहीं। एक सुंदर समझ विकसित करता है अध्यात्म, एक बैलेंस देता है, हमारी मन की स्थिति को पॉज़िटिव रखता है, संयमित रखता है और विपरीत परिस्थिति में भी राह निकालना सिखाता है। तो ऐसी यदि स्थिति होगी तो मैं ऐसा समझता हूँ कि जो व्यक्ति अ, आध्यात्मिक है, पॉज़िटिव है, वो व्यक्ति ज़रूर एक सुंदर राह निकाल लेता है कि कहाँ से व्यवस्था हो सकती है और संसार में दो वक़्त की रोटी की व्यवस्था करना कठिन कार्य नहीं है। यदि मैं इसके लिए ये सोचूँ कि मुझे 56 प्रकार का भोग चाहिए, वो कठिन हो सकता है, लेकिन दो रोटी की व्यवस्था, वो कठिन नहीं हो सकती। मुझे लगता है ईश्वर ने हमें तन दिया है, बुद्धि दी है, हम परिश्रम करें, सुंदर राह निकालें, अपने परिजनों की मदद ले लें, मित्रों की मदद ले लें, समाज हमेशा आपके साथ है, परिवार हमेशा आपके साथ है, अच्छे लोगों की भी कमी नहीं है जो आपको ऐसे समय पे मदद करते हैं, उनकी भी मदद लेकर के हमें इस परिस्थिति से ज़रूर बाहर आना चाहिए। लेकिन ईश्वर पे अ अ, भरोसा उठ जाए, ऐसा सोचे कि क्या है कि तू मुझे भूखा रख रहा है, मेरे बच्चों को भूखा रख रहा है, ऐसे नहीं। ईश्वर तो दाता हैं, हमारे परम पिता हैं, वो कभी भी हमें ऐसी परिस्थिति में देख कर के प्रसन्न नहीं होते, उन्होंने तो सारा संसार ही हमारे लिए बनाया हुआ है। हम उन पर भी आस्था रखते हुए, खुद पर भी विश्वास रखते हुए, मन को शांत और सकारात्मक रखते हुए एक सुंदर राह निकालें, निश्चित रूप से दो रोटी क्या आपको छप्पन भोग भी ज़रूर मिलेंगे। ठीक है, आप कविता ना लिखें उस समय, उस समय आप अपने रोटी की व्यवस्था करें, उसके बाद कविता लिखें। सुमन जी।
जी। एक लास्ट सवाल ये है कि अ, आज बहुत हमारे जो दर्शक दोस्त हैं और श्रोता हैं, वो ये पूछ रहे हैं कि इस अ, कोरोना काल में जब पैसे कम हैं हमारे पास, तो क्या ऐसे पॉज़िटिव थॉट्स लाएँ अपने विचार में और कैसे अपने आप को सुरक्षित रखें? थोड़ा ये आप प्रैक्टिस करवा दें।
जी, जी, जी। देखिए अ, 2 चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण आपने पूछी हैं कि कैसे धन की भी व्यवस्था हो और साथ ही हम सुरक्षित भी कैसे रहें। कुछ बहुत सुंदर आध्यात्मिक अभ्यास हैं, वो आप हमेशा करते रहें। जैसे ही आप सुबह उठते हैं देखिए, जैसे ईश्वर को क्रिएटर कहा गया है, वैसे ही हम भी उनके बच्चे मास्टर क्रिएटर हैं। हम अपने भविष्य की रचना करते हैं, जिसको आप इस बात से समझ सकते हैं कि बचपन से हम ये बात सुनते आ रहे हैं कि जैसा तुम सोचोगे, वैसा तुम बनोगे। तो इसका सीधा-सा अर्थ ये था, जिसे हमने बहुत गहराई से शायद सोचा नहीं, विचार नहीं किया, कि जैसा तुम सोचोगे वैसे अपने कल का निर्माण करोगे, अपने भविष्य का निर्माण करोगे। तो हम जब भी रात को सोते हैं या सुबह उठते हैं, तो सुबह उठते ही बहुत अच्छे विचार अपने लिए और एक सुंदर विज़न अपने लिए बनाया करें कि आज का मेरा दिन बहुत शुभ है, बहुत मंगलमय है, मैं ईश्वर की संतान हूँ। 10 मिनट अपने लिए ज़रूर निकाला करें जब आप सुबह उठते हैं, तो उठते ही भाग-दौड़ में ना लग जाएँ, उठें, अपने बिस्तर पे बैठें या थोड़े से अलग से चेयर पे बैठ जाएँ या खुले में निकल जाएँ टहलते हुए। सुबह यदि आप जल्दी 5 बजे उठ जाएँ तो बहुत अच्छी बात है। 15 मिनट या 10 मिनट अपने लिए निकालें और ईश्वर का जो हमारे रचयिता हैं उनका ध्यान करते हुए संकल्प करें कि परमात्मा मेरे पिता सर्वशक्तिवान हैं, मैं भी उनकी संतान बहुत शक्तिशाली हूँ, बहुत धनवान हूँ, बहुत भाग्यवान हूँ। ईश्वर ने मुझे इस संसार में सुख के लिए, आनंद के लिए भेजा है। वो हमेशा मेरे साथ-साथ हैं, उनका वरदान मेरे साथ-साथ है, उनकी छत्र छाया मेरे ऊपर है। उनकी छत्र छाया में ही आज मुझे सारे दिन रहना है और मेरा आज का दिन बहुत-बहुत शुभ है। मैं जैसे उनकी छत्र छाया में प्रोटेक्टेड हूँ, ये जो भी महामारी है उससे मैं पूरी तरह सुरक्षित हूँ और जो भी मेरे संपर्क में भी हैं, मेरे चारों तरफ हैं, वो सब भी सुरक्षित हैं और मेरी शुभ भावना है कि सभी भाई-बहनें इससे सुरक्षित रहें। मेरा आज का दिन बहुत सुंदर जैसे बीत रहा है। धन का भी बिल्कुल कोई अभाव नहीं है, धन की भी आवक बहुत, आप व्यापारी हैं, धन की आवक भी बहुत अच्छी हो रही है। आप अन्य किसी कार्य में हैं, धन बिल्कुल भरपूर है, घर बिल्कुल धन धान्य से संपन्न है और मेरा आज का दिन बहुत सुखद बीत रहा है। व्यवहारिक रूप में भी मैं सबके साथ बहुत अच्छे से बिता रहा हूँ और रात जब हुई है, मैं रात को बैठ के ईश्वर का दिल से धन्यवाद अदा कर रहा हूँ कि ईश्वर आज पूरे दिन मुझे सुरक्षा प्रदान करने के लिए, घर को धन धान्य से भरपूर रखने के लिए, मेरी हर आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए दिल से आपका शुक्रिया।
आप इस प्रकार से जब सुबह उठते हैं 10 मिनट के लिए अपने पूरे दिन को देख लें और थोड़ा-सा इसे हम मेडिटेशन कहते हैं दूसरी भाषा में, तो ईश्वर से जुड़ करके आप अपने सारे दिन को विजुअलाइज़ करते हुए जैसे परमात्मा से ही वो एक सुंदर पॉज़िटिव वाइब्रेशंस अपने सारे दिन को दे दें और इन शुभ विचारों का रिज़ल्ट आप देखेंगे। मैं एक चीज़ आज वक़्त नहीं है, कभी फिर चर्चा करेंगे कि आप इस चीज़ को बहुत प्रैक्टिकली देख सकते हैं, अनुभव करके देख सकते हैं कि जैसा आप अपने कल को क्रिएट करते हैं, आप वैसा ही होता हुआ देखते हैं, क्योंकि आप मास्टर क्रिएटर हैं। और जितना अच्छा आप मेडिटेशन करते हैं, जितना अच्छा आपका उस सर्वोच्च सत्ता से लिंक है, आप वही क्रिएट कर पाते हैं जो आप चाहते हैं। लेकिन हाँ, आवश्यकता अनुसार और साथ ही विश्व के कल्याण के अनुसार, लोगों के कल्याण के अनुसार हम अपनी शक्ति का इसमें इस्तेमाल करें।
जी, बिल्कुल। और जैसे आपने कहा कि आगे के एपिसोड्स में आप और विस्तार से हमें समझाएँगे और थोड़ी-थोड़ी मेडिटेशन और पॉज़िटिविटी को कैसे हम सवेरे उठ कर के अ, अपनाने से हमारा दिन बहुत अच्छा बीतता है, उसके बारे में भी आपने बताया। और आज हमारे साथ जुड़ने के लिए रुपेश जी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत शुक्रिया।
आपका भी दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया सुमन जी का और भी जिन्होंने प्रश्न भेजे और सारे ही हमारे जो श्रोता हैं, दर्शक हैं, उन सभी को दिल से बहुत-बहुत शुक्रिया। मेरी यही दिल की दुआएँ हैं कि आप सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें और भले आज हमने धन की चर्चा की, लेकिन मैं यही कहूँगा कि धन-धान्य से भी आप बिल्कुल संपन्न रहें, भरपूर रहें, ईश्वर आपको भरपूर रखे, न केवल बाह्य धन से, लेकिन संतोष धन से, आध्यात्म धन से भी। बहुत-बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल। और मैं अपने दर्शकों का नाम अ, ले लेना चाहूँगी, अनुज जी, दिनेश जी और धर्म जी, विभा जी और सौम्य रंजन जी, आप सभी का और गुंजन जी, आपका भी बहुत-बहुत धन्यवाद अपने सवाल रखने के लिए। सुमन जी, आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया। दोस्तों अ, अगले एपिसोड में अगर आप अ, किसी खास लोकोक्ति के बारे में जानना चाहते हैं और उसको विस्तार रूप से जानना चाहते हैं, तो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन पर टाइप करके हमारे पास भेज सकते हैं या फिर आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं 9414151415 इस नंबर पर। आज यहीं पर रुकते हैं। आप सभी का फिर से बहुत-बहुत धन्यवाद, शुक्रिया और सुरक्षित रहें, सेफ रहें। नमस्ते, ओम शांति।
नमस्कार, ओम शांति।